राधे राधे sharmaji ki kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि भगवान शंकर पर चढ़ा हुआ प्रसाद ग्रहण किया जाए या नहीं, क्योंकि इस संबंध में बहुत सारे लोगों में भ्रम फैला हुआ है। शिव के प्रसाद में चंड का भाग होता है। भगवान महेश्वर के मुख तेज से प्रगट चंडेश्वर उनके प्रेत गणों में प्रधान हैं, इसलिए उनका प्रसाद ग्रहण करने योग्य नहीं है। यह बात तो ठीक है, किंतु कौन सा प्रसाद चंड का भाग है और कौन सा उनका भाग नहीं है, यह बात विचार कर लेनी चाहिए, क्योंकि प्रसाद के त्याग में भी बहुत बड़ा दोष शास्त्रों में बताया गया है। तो ग्रहण करने योग्य प्रसाद नंबर एक, जहाँ कहीं भगवान शंकर की साकार मूर्ति यानी कि हाथ पैर वाली बनी हो, उसका प्रसाद ग्रहण किया जा सकता है। दूसरे देवताओं के प्रसाद के समान ही वह प्रसाद भी पवित्र है। नंबर दो, किसी भी धातु से बने हुए शिवलिंग के ऊपर चढ़ा हुआ प्रसाद सर्वथा पवित्र है, वह ग्रहण करने योग्य है। यदि किसी दूसरी वस्तु से बना शिवलिंग हो और उसके ऊपर धातु का कलेवर चढ़ा हो, जैसा कि अनेक स्थानों में है, तो उस पर चढ़ा हुआ प्रसाद भी पवित्र होता है। नंबर तीन, जो प्रसाद शिवलिंग के ऊपर नहीं चढ़ाया हुआ है, सामने रखकर भोग लगाया गया है, वह प्रसाद भी पवित्र है, उसे ग्रहण किया जाना चाहिए। नंबर चार, केसर चंदन मिलाकर के जो लिंग मूर्ति बनती है, उस पर चढ़ा हुआ प्रसाद भी ग्रहण करने योग्य है। नंबर पाँच, किसी भी शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद यदि शालग्राम जी को स्पर्श करवा दिया जाए या भगवान शंकर की लिंग मूर्ति पर चढ़ा हुआ प्रसाद, चाहे वह किसी भी लिंग पर चढ़ाया गया हो, भगवान विष्णु को भोग लगा दिया जाए या शालग्राम जी को अर्पित कर दिया जाए, तो वह प्रसाद भी पवित्र है और लेने योग्य है। नंबर छः, द्वादश ज्योतिर्लिंग, अष्ट उपलिंग, अष्ट तत्वलिंग, स्वयंभू लिंग जो स्वयं प्रकट हुए हैं या किसी साधु महापुरुष के द्वारा स्थापित लिंग और नर्मदा के जल में से प्राप्त हुआ बाण लिंग यानी कि नर्मदेश्वर, इनके ऊपर चढ़ा हुआ प्रसाद भी पवित्र है। इसमें चंड का कोई भाग नहीं होता। अब कौन सा प्रसाद जो कि शिवलिंग पर चढ़ा हुआ है और ग्रहण करने योग्य नहीं है, वो मैं आपको बताती हूँ। ये ऊपर जितने भी शिवलिंग मैंने बताए हैं उनको छोड़ दें तो साधारण पत्थर से गढ़े हुए लिंग, नर्मदा के अतिरिक्त किसी दूसरी नदी में से प्राप्त लिंग या मूर्ति अथवा केसर के अतिरिक्त किसी दूसरे पदार्थों से बनी मिट्टी, चीनी मिट्टी आदि के शिवलिंगों पर जो प्रसाद चढ़ाया जाता है उसे किसी को भी ग्रहण नहीं करना चाहिए। इसे मन से चंड को अर्पित करके किसी भी जलाशय में डाल देना चाहिए। तो अब आप समझ गए हैं कि कौन सा प्रसाद ग्रहण करने योग्य है और कौन सा नहीं। अपने मन के भ्रम को दूर करिए और जो प्रसाद ग्रहण करने योग्य है उसे ग्रहण कीजिए। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही धार्मिक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।